Hi everyone, this is Doctor Shikha Gupta from Diva Hospital and IVF Centre. तो आज मैं आपको ओवेरियन सिस्ट के बारे में बताना चाहती हूँ। ओवेरियन सिस्ट एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है। Almost every third fourth person, every third fourth female अगर वो सोनोग्राफी करवाती है तो उसकी सोनोग्राफी में ओवेरियन सिस्ट आ जाता है। क्या हमें ओवेरियन सिस्ट से डरने की ज़रूरत है? क्या ये बढ़ सकती है? क्या इसमें कैंसर होने की संभावना है? हमें क्या इसका ऑपरेशन करवा लेना चाहिए? ऐसे बहुत सारे सवाल पेशेंट के दिमाग में आता आ जाते हैं जैसे ही उसको पता चलता है कि उसको ओवरी में सिस्ट है। तो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि ओवेरियन सिस्ट को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो होती है नॉर्मल सिस्ट जो नेचुरली ठीक हो जाती है, उनको बोलते हैं हम फिजियोलॉजिकल ओवेरियन सिस्ट। और एक ओवेरियन सिस्ट होती है जो कि पैथोलॉजिकल ओवेरियन सिस्ट होती है, जो कि मतलब बीमारी का कारण होती है। फिजियोलॉजिकल ओवेरियन सिस्ट कौन कौन सी होती है? अगर हम साइंटिफिकली उनका नाम लें तो उनका नाम होता है FollicularCyst, haemorrhagic cyst, corpus luteal cyst. ये जो तीन तरह की सिस्ट होती हैं ये फिजियोलॉजिकल सिस्ट होती हैं और ये नेचुरली रिजॉल्व हो जाती हैं। जनरली इनका साइज़ जो होता है वो चार सेंटीमीटर से कम होता है। ये इनसे पेशेंट को कोई पेन वेन नहीं होता है। इनकी वजह से आगे जाके कोई इन्फेक्शन या लॉन्ग टर्म बीमारी पेशेंट को नहीं होती है, इसीलिए इनको फिजियोलॉजिकल कहा जाता है। ये क्यों बन जाती हैं? क्योंकि हमारी जो ओवरी है ये एक बहुत ही ऐसा ऑर्गन है जिसमें लगातार कुछ ना कुछ चलता रहता है। हमेशा बीज बनता है, छूटता है, निकलता है, प्रेगनेंसी होती है, फिर उसके बाद वापस वही प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो क्योंकि ओवरी में इतना कुछ होता रहता है तो इस वजह से कभी-कभी उसमें इस तरह की नॉर्मल सिस्ट बन जाती हैं जिनसे आगे जाके कोई नुकसान नहीं होता। मैं तो पेशेंट्स का जनरली फॉलोअप भी नहीं करती हूँ अगर मुझे क्लिनिकली पेशेंट की ओवेरियन सिस्ट फिजियोलॉजिकल लगती है। बट समटाइम्स पेशेंट्स की ये सिस्ट अगर पेशेंट्स चाहते हैं, बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करते हैं, तो मैं वन मंथ बाद उनका दोबारा से स्कैन करके उनको ये क्लीन चिट दे देती हूँ कि भैया आपका सिस्ट ठीक हो गया। अब हम बात करते हैं pathological ovarian cyst. Pathological ovarian cyst भी दो तरह की हो सकती हैं। उसमें एक तो सिंपल सिस्ट होती हैं, एक कॉम्प्लेक्स सिस्ट होती हैं और कॉम्प्लेक्स सिस्ट के अंदर कैंसरस सिस्ट भी होते हैं। तो जो सिंपल सिस्ट होती हैं जो कि पैथोलॉजिकल होती हैं, उसमें सिंपल सिस्ट की क्वालिटी होती है कि वो यूनिलॉक्यूलर, मतलब वो एक ही होती है और उसके अंदर पानी भरा होता है। उसका size generally more than six to eight centimetre होता है, कितना भी हो सकता है, फिर दस बारह पंद्रह, वो पेशेंट को जब पता चलता है तभी वही साइज़ उसका फाइनल होता है। और हम इसमें पहले पेशेंट को ये सोचे कि भाई ये हो सकता है कि फिजियोलॉजिकल ही हो, पहले पेशेंट को मेडिकल ट्रीटमेंट देते हैं। मेडिकल ट्रीटमेंट देने के बाद एक या दो महीने बाद पेशेंट को सोनोग्राफी करके देखते हैं और सोनोग्राफी में अगर सब कुछ नॉर्मल आता है मेडिकल ट्रीटमेंट देने के बाद, तो इसका मतलब पेशेंट की जो पैथोलॉजिकल सिस्ट थी वो ठीक हो गई। वो मोस्ट लाइकली फिजियोलॉजिकल सिस्ट ही थी जो थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो गई थी।
अगर पेशेंट की पैथोलॉजिकल सिस्ट बहुत बड़ी है, मान लो आठ सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, उसमें कोई मेडिकल ट्रीटमेंट का रोल नहीं होता, उसमें सर्जरी ही होती है। तो अब मान लीजिए मेरे पास एक पेशेंट आया जिसको आठ सेंटीमीटर का सिस्ट है और अब मैं उसकी सोनोग्राफी करूंगी और ये देखूंगी कि इस सिस्ट का मुझे क्या करना है। तो मैं सोनोग्राफी में क्या-क्या चीज़ें चेक करूंगी। मैं ये चेक करूंगी कि उसका साइज़ क्या है, लॉक्यूला या एक ही बैग है या उसमें मल्टीपल बैग्स हैं जिसमें अलग-अलग पॉकेट्स में अलग-अलग पानी भरा हुआ है, वो सिस्ट रेगुलर है कि इरेगुलर है, उसमें ब्लड सप्लाई है कि नहीं है, पेशेंट की एज कितनी है, क्या उससे उस पेशेंट को वेट लॉस हो गया है, क्या पेशेंट को बच्चे ना लगने की दिक्कत है। तो ये सब चीज़ें मैं पेशेंट का चेक कर लूँगी जैसे ही मुझे ओवेरियन सिस्ट दिखाई देगा। अब हम जब ये सारे फीचर्स देख लेते हैं तो डिवाइड करते हैं कि ये जो सिस्ट है ये फिजियोलॉजिकल है, पैथोलॉजिकल है, कैंसरस है, क्या है। फिजियोलॉजिकल सिस्ट के कैरेक्टर्स मैंने आपको बताए तो वो अलग हो गई। अगर पैथोलॉजिकल सिस्ट का हमें सस्पिशन होता है तो फिर स्पेशली अगर उसमें हमें कैंसर का डाउट होता है तो हम पेशेंट के कुछ टेस्ट करवाते हैं जिनको कि ट्यूमर मार्कर्स कहा जाता है। ट्यूमर मार्कर्स बहुत तरह के होते हैं, आज मैं उसके बारे में नहीं बात करने वाली। एक सी ए वन ट्वेंटी फाइव से संबंधित मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ट्यूमर मार्कर्स अगर पेशेंट के नेगेटिव आते हैं तो हम बहुत श्योर हो जाते हैं कि पेशेंट की जो सिस्ट है वो नॉन कैंसरस है। एक बार ये श्योर हो गया कि पेशेंट की सिस्ट नॉन कैंसरस है, जो ज़्यादातर केसेस में बहुत सारे दूसरे फीचर्स देखकर हो जाती है, तो फिर हम पेशेंट की दूरबीन द्वारा सर्जरी कर देते हैं। और अगर मान लो हमें डाउट होता है कि पेशेंट की ये पैथोलॉजिकल सिस्ट है तो हम पेशेंट की कॉन्ट्रास्ट एनहांस्ड सीटी स्कैन कराते हैं, पेशेंट के अटेंडेंट को समझाते हैं और फिर हम पेशेंट की सर्जरी की प्लानिंग करते हैं। सर्जरी प्लानिंग ऐसे केसेस में अभी हम इस पॉइंट पे नहीं डिस्कस कर रहे, हम सिर्फ ओवेरियन सिस्ट का ट्रीटमेंट डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर अपन कुछ सिस्ट देखें जो कि ना तो कैंसरस है ना वो फिजियोलॉजिकल हैं, उसके अलावा भी कुछ सिस्ट होती हैं। एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट हो गई, मतलब एंडोमेट्रियोसिस वाले पेशेंट्स को पता है एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट कौन सी होती है। हेमरेजिक सिस्ट बड़ी हो गई साइज़ में। उसके अलावा कभी-कभी ट्यूबरकुलोसिस और इनकी वजह से टीओ मास हो जाते हैं पेशेंट को। उसके अलावा कुछ बीमारियां होती हैं जैसे mucinous cyst adenoma, serous cyst adenoma, ये सिंपल सिस्ट होती है पर इनका size can be as huge as twenty centimetre. तो ये जो सिस्ट होती है फिर इनका सर्जरी करा के बायोप्सी कराना इंपॉर्टेंट होता है। तो this is small about ovarian cyst. तो इंपॉर्टेंट ये है कि ओवेरियन सिस्ट अगर होती है तो हमें क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए, स्पेशली अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट पे चल रहे हैं, दवाई ले रहे हैं तो आपको सिंपली एक ही चीज़ का फॉलो करना है, आपको मेडिसिन रेगुलरली खाना है और किसी तरह का एक्सर्शन या जंपिंग एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। These are the only two precautions needed for a patient of ovarian cyst. Thank you.